Hello everyone, welcome back to your own channel Market Analysis. आज हम बात करने वाले price action के बारे में। दोस्तों, बहुत सारे हमारे प्यारे ट्रेडर्स की जो है कमेंट्स आ रहे थे कि सर price action पर वीडियो बनाएं। ये देखिए मिस्टर महेंद्र मोहन जी हैं, ये price action के लिए बोल रहे हैं। सोनू शर्मा हैं एंड एम एन चुरबिया है, राठौर जी हैं, रविंदर सिंह, ओम, प्रदीप पटेल, मतलब बहुत सारे मल्टीपल कमेंट्स मेरे पास यही आ रहे हैं कि सर price action पे वीडियो बनाओ। तो दोस्तों आज मैं इतनी अच्छी price action की स्ट्रेटजी लेके आया। तो फ्रेंड्स अगर ये price action की वीडियो आपने कंप्लीट देख ली तो मुझे लगता नहीं कि आपको कुछ अदर वीडियोस देखने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपका बेसिक क्लियर है तो आपको price action की वीडियो देखने के बाद आपको इसके बाद भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये वीडियो इतनी सॉलिड वीडियो होने जा रही है। अगर आपको price action आ जाता है तो समझो आपको प्रॉफिटेबल ट्रेडर होने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों price action ही एकमात्र ऐसी स्ट्रेटेजी है जिसे बड़े-बड़े ट्रेडर्स बताने से कतराते हैं, क्योंकि price action एक सीक्रेट स्ट्रेटेजी होती है। अगर ये आप लोगों को पता चल जाए तो आपको प्रॉफिट बनाने से कोई नहीं रोक सकता। आप डेली प्रॉफिट बनाएंगे अगर आपने अपना बेसिक्स चीज़ें क्लियर कर ली हैं, आपने अपनी बेसिक्स टेक्निकल एनालिसिस अगर कंप्लीट कर लिया है और आपको बेसिक्स नॉलेज है, candlestick chart pattern, support resistance, trend line etcetera, then आपको price action सीखने की बहुत बहुत जरूरत। Price action, price action वो कला है दोस्त जिसको बड़े-बड़े दिग्गज ट्रेडर यूज करते हैं और कभी भी कोई डीपली बताता नहीं। मैंने भी बहुत स्टडी करने के बाद मुझे पता चला है कि ये price action आखिर में वर्क करता कैसे। मेरी पर्सनल सीक्रेट स्ट्रेटजी है दोस्तों। सच्ची पूछो तो मुझे सच्ची पूछो तो मेरा दिल नहीं करता इस स्ट्रेटजी को किसी को बताने का, बट आपकी इतनी रिक्वेस्ट आने के बाद मैंने सोचा कि कहते हैं ज्ञान बांटने से ज्ञान बढ़ता है, तो क्यों ना ज्ञान को बढ़ाया जाए। अगर मैं आपको कोई चीज़ बताऊंगा price action के बारे में तो आप मेरे से क्वेश्चन भी पूछोगे, हो सकता है उस क्वेश्चन से मुझे कुछ और अच्छा सीखने को मिले एंड मेरी तरफ से आप लोगों का कुछ भला हो जाए एंड उसके बदले मुझे कुछ दुआ मिल जाए आप लोगों से, आशीर्वाद मिल जाए आप लोगों से। तो फ्रेंड्स ये वीडियो थोड़ी लंबी रहने वाली है, आप इसको शांतिपूर्वक माहौल में देखिएगा। एक बार समझ में नहीं आए तो आपको दो बार देखनी है, बार बार देखनी है और आपने इस पे प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। बिना प्रैक्टिस आप प्रॉफिटेबल हो जाओ ये संभव ही नहीं है। मैं हर वीडियो में आपको यही बताता हूँ कि प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस करो एंड प्रैक्टिस करो। दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आपने price action पे कम से कम आपने 200 चार्ट पे इसकी प्रैक्टिस करनी है। देखो अगर आप सचमुच में एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनना चाहते हैं तो आपने प्रैक्टिस करनी होगी और आपने कम से कम 200 चार्ट पे आपने प्रैक्टिस करनी। तो let's begin without wasting your time.
तो दोस्तों मार्केट में जो प्राइस होता है, price action, price plus action, मतलब कोई भी एक प्राइस है उस पे उस समय क्या एक्शन चल रहा है वही price action होता है। एक तरह से हम समझें तो जिस कैंडल पे उस समय जो प्राइस चल रहा होता है और उस पे क्या एक्शन लिया जा रहा है बायर्स और सेलर्स के थ्रू, वही price action होता है। बट उसको डीपली एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि बायर्स और सेलर्स क्या कर रहे हैं, वो क्या करना चाहते हैं, क्या वो प्राइस को ऊपर लेके जाएंगे या प्राइस को वो नीचे लेके आएंगे। मेन चीज़ तो यही है दोस्तों, बस हमें ये पता चल जाए चार्ट को देख के कि प्राइस ऊपर जाने वाला है या नीचे आने वाला है, बस हमें सिंपल यही तो चाहिए, और चाहिए क्या। और यही स्ट्रेटजी है हमारे price action की कि price action देखते ही आपको ये पता चल जाएगा कि अब प्राइस का एक्शन ये बोल रहा है कि प्राइस को नीचे आना है या फिर प्राइस को ऊपर जाना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स प्राइस हमारा कैसे बिहेव करता है वो हम जान लेते हैं। प्राइस इस तरीके से मूवमेंट दिखाता है, तो इसको बोलते हैं, इस पॉइंट को हम एक्युमुलेशन फेज, और इस पॉइंट्स को बोलते हैं हम पार्टिसिपेशन फेज। और पार्टिसिपेशन, पब्लिक पार्टिसिपेशन होने के बाद प्राइस और ऊपर जाता है। उसके बाद फ्रेंड्स आती है डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन आती है, एंड उसके बाद आती है पैनिक सेलिंग, और फिर से यहाँ पे एक्युमुलेशन आता है, फिर प्राइस ऊपर जाता है, फिर यहाँ पे पार्टिसिपेशन आते हैं एंड उसको ऊपर लेके जाते हैं, फिर यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन आता है, इस तरीके से। तो इस तरीके से ये जो चार्ट चलता रहता है, ठीक है। ये जो चार्ट अभी चल रहा है आप जो देख पा रहे हैं, ये चार्ट कौन सा ट्रेंड है ये आपको पहचानना बहुत जरूरी है। ये एक अप ट्रेंड चार्ट है, ये अप ट्रेंड चार्ट कहलाता है। नाउ इसमें इस पॉइंट्स को हम बोलेंगे हायर हाई एंड इसको बोलेंगे हायर लो। ये हमारा हायर हाई हायर लो, ये फिर से हमारा हायर हाई, ये अप ट्रेंड में हायर हाई हायर लोज बनाते हुए चलता है। price action में दोस्तों हमारे एट पॉइंट्स कवर होते हैं, जिनको वन बाय वन बड़ी बारीकी से हम समझेंगे कि price action में जो एट पॉइंट्स हैं हमारे वो किस तरीके से वर्क करते हैं और उन पे एनालिसिस किस तरीके से होती है। तो फ्रेंड्स हमारे price action के जो ये आठ पॉइंट्स हैं ये वन बाय वन हम क्लियर करने वाले हैं। सबसे पहले डिमांड एंड सप्लाई बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसके बाद प्राइस पैटर्न, उसके बाद ट्रेंड, उसके बाद support and resistance, high and low analysis, multi time frame analysis, उसके बाद trend line and candlestick price pattern. दोस्तों अगर आपने price action में मास्टरी करनी है और सचमुच में एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनना है तो price action के एट पॉइंट्स आपको कवर करने होंगे वन बाय वन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स जो ये स्टार्टिंग के दो पॉइंट्स हैं ये मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, क्योंकि ये आते हैं एडवांस, एडवांस price action में आते हैं। एंड बाकी ये जो पॉइंट्स हैं ये अगर आपके क्लियर नहीं है तो आप एडवांस नहीं सीख सकते। पहले आपको ये क्लियर करने होंगे। तो वन बाय वन पहले मैं आपको ये वाले बताने वाला हूँ, ठीक है, फटाफट बताएंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे। उसके बाद लास्ट में आपको demand and supply and price pattern बताऊंगा। price action का जो सीक्रेट वैल्यूएबल कंटेंट है वो मैं लास्ट में बताने वाला हूँ।
जिसमें demand and supply and price pattern आने ना दोस्तों, सबसे पहले हम ट्रेंड के बारे में बात कर ले। सबसे पहला पॉइंट हमारा ट्रेंड रहेगा। फ्रेंड्स, हमारा प्राइस इस तरीके से मूव करता है। ये वाला जो पॉइंट होता है हमारा एक्युमुलेशन फेज बोलते हैं इसको। फ्रेंड्स, प्राइस इस तरीके से चलता है। ये वाला जो पॉइंट होता है ये एक्युमुलेशन फेज होता है। उसके बाद आता है हमारा पब्लिक पार्टिसिपेशन फेज एंड उसके बाद आता है हमारा डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्ट्रीब्यूशन के फेज के बाद जो है प्राइस में करेक्शन आती है, जिसको हम प्रॉफिट बुकिंग बोल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पैनिक सेलिंग आती है, फिर यहाँ पे फिर से एक्युमुलेशन होता है, फिर से प्राइस में पार्टिसिपेशन होता है एंड then फिर यहाँ पे जाके डिस्ट्रीब्यूशन, फिर same panic selling and then फिर एक्युमुलेशन, फिर से प्राइस में पार्टिसिपेशन एंड then फिर उसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन। इस तरीके से जो है प्राइस चलता रहता है। तो ये वाला जो ट्रेंड है दोस्तों, ये एक अप ट्रेंड कहलाता है। इस तरीके से जो चार्ट स्ट्रक्चर होते हैं वो अप ट्रेंड Stocks कहलाते हैं। नाउ इसमें अगर हम बात करें तो ये हमारा हो गया हायर लो एंड ये हो गया हमारा higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher. इस तरीके से ये हायर हाई हायर लो बनाते हुए चलता है। ये एक हमारा अप ट्रेंड कहलाता है। अप ट्रेंड में प्राइस का एक्शन कहाँ कहाँ पे हुआ वो आपने देखा कि यहाँ पे एक्युमुलेशन हुआ, फिर यहाँ पे पार्टिसिपेशन हुआ एंड यहाँ पे जाके डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। जब, जब यहाँ पे पब्लिक को ये लगने लग गया कि ये प्राइस ओवर वैल्यूड हो चुका है तो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन आया एंड उसके बाद जो रिटेल ट्रेडर्स टाइप के होते हैं उन्होंने यहाँ पैनिक में सेलिंग की है, उन्होंने यहाँ पे पैनिक में सेलिंग की है एंड दोबारा से प्राइस जब इसी जोन के आसपास आता है तो यहाँ से फिर से एक्युमुलेशन किया जाता है एंड उसमें फिर से उसको ऊपर लेके जाया जाता है। फिर से यहाँ पे रिटेल ट्रेडर आते हैं जो पार्टिसिपेशन करते हैं, पब्लिक पार्टिसिपेशन बोलते हैं इसको, एंड फिर, फिर डिस्ट्रीब्यूशन आता है, उनको अच्छा प्राइस मिल जाता है यहाँ पे जिन्होंने यहाँ पे बाई किया था, और फिर यहाँ से वो फिर से सेल कर देते हैं, यहाँ पे फिर डिस्ट्रीब्यूशन आ जाता है एंड फिर पैनिक सेलिंग, फिर एक्युमुलेशन स्टार्ट हो। तो यहाँ पे आप देखते, देख रहे हैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ भी हो रही है यहाँ पे। तो इस ट्रेंड लाइन के आसपास जब भी ये प्राइस आता है तो यहाँ पे एक्युमुलेशन कर लिया जाता है। ये तो हो गया दोस्तों अप ट्रेंड एंड सेम इसी तरीके से हमारा जो प्राइस है वो डाउन ट्रेंड में इस तरीके ये हमारा रहेगा lower highs and lower lower highs lower low, lower highs lower low, lower high and lower lower highs. तो इस तरीके से अगर जो चार्ट चल रहा होता है लोअर लोज लोअर हाइज बनाते हैं तो उसको हम डाउन ट्रेंड बोलते हैं। ये होता है ट्रेंड का कॉन्सेप्ट के लिए। उससे हमें ये पता चलता है कि ट्रेंड डाउन ट्रेंड चल रहा है या अप ट्रेंड चल रहा है, हायर हाइज बन रहे हैं या हायर लोज बन रहे हैं, वो हमें देखना बहुत ज़रूरी है। हायर हाइज हायर लोज बन रहे हैं या लोअर हाइज लोअर लो बन रहे हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट। ये आपको प्रैक्टिस ज़रूर करना, आपको कम से कम आपको डेली 10 चार्ट पे ये एनालिसिस करना, लोअर लोज और लोअर हाइज किस किस चार्ट पे बने हुए हैं and higher highs higher lows किस चार्ट पे बने हुए हैं, इन पे आपने प्रैक्टिस करनी। नाउ अब हम आ जाते हैं अपने सेकंड पॉइंट्स की तरफ। फ्रेंड्स सेकंड पॉइंट है हमारा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। दोस्तों लास्ट वाला जो पॉइंट हमारा रहेगा डिमांड एंड सप्लाई का।
असली गेम तो उसमें स्टार्ट होने वाला है। देखो ये तो चाहे बेशक आता हो आपको, मुझे पता है आपने ये support and resistance, trend line, ये हर चीज़ ना आपको आपने कहीं ना कहीं देख रखी होंगी, ठीक है, या आपने थोड़े बहुत वीडियोस देख रखी होंगी, या आपने थोड़ा बहुत आता होगा आप, बट एक बार बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करना ज़रूरी है, क्योंकि इस वीडियो को वो लोग भी देख रहे हैं जो एकदम beginners हैं और वो लोग भी देख रहे हैं जिनको थोड़ा एक्सपीरियंस है, तो एक्सपीरियंस वालों का भी एक बार रिवीजन हो जाएगा इन टॉपिक्स पे। उसके बाद हम ये दो टॉपिक कवर करने वाले हैं जो कि बहुत ही वैल्यूएबल कंटेंट है। सो नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। फ्रेंड्स हमारा जो चार्ट होता है वो इस तरीके से चलता रहता है, राइट, इस तरीके से चलता है। अब इसमें हमने support and resistance find out करने, अब ये चार्ट तब यहाँ से चला तो यहाँ पे इसने एक रेजिस्टेंस बनाया, ठीक है। जब यहाँ पे रेजिस्टेंस बनाया तो दोबारा से ये stock यहाँ पे आया, इसने यहाँ पे एक सपोर्ट बनाने के बाद ये फिर से एक रेजिस्टेंस के बाद पास गया और यहाँ से इसने ब्रेक करा इसको, और जब ये वापस आता है तो इस रेजिस्टेंस को रिटेस्ट करने आता है और फिर से यहाँ से बाउंस बैक ले, मतलब जो एक प्रीवियस प्राइस है, मतलब जो पहले यहाँ पे रेजिस्टेंस हुआ कर, वो यहाँ पे अब सपोर्ट का काम कर रहे हैं। यहाँ से नीचे प्राइस को ब्रेक नहीं होने, ठीक है। उसके बाद फिर से यहाँ पे stock ऊपर की तरफ चला जाता है एंड फिर से अपना एक नया रेजिस्टेंस बनाता है, फिर ये नीचे आता है, फिर यहाँ पे जो पिछला जो रेजिस्टेंस था उसको ये सपोर्ट मानता है और यहीं से जो है इसने बाउंस बैक ले लेता है। नाउ दोस्तों हाई एंड लोज इसकी एनालिसिस कर लेते हैं। अब मान के चलो ये कोई प्राइस है, इसने हमारा हाई बनाया है ये 1140 एंड उसके बाद इसने लो लगाया है हमारा 1100, उसके बाद ये प्राइस जो है क्लोज हो जाता है हमारा 1120। अब नेक्स्ट डे जब भी जहाँ पे भी ये प्राइस हो तो हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट प्राइस हो वो 1140 और 1100, क्योंकि ये प्राइस या तो 1140 ब्रेक करेगा या फिर ग्यारह सौ रुपये ब्रेक करेगा, तो वो हमारे लिए एक price action बन के आएगा। क्योंकि क्या होगा यहाँ पे इस बीच में जो है एक्युमुलेशन भी चलेगा और डिस्ट्रीब्यूशन भी, दोनों चीज़ें चलेंगी, बट वहाँ पे पता चलेगा कि price action क्या बन रहा है। क्या होता है दोस्तों, 95% रिटेल ट्रेडर क्या करते हैं, जब यहाँ पे जो ब्रेकआउट आता है उस पर trade लेते हैं, या फिर ब्रेकडाउन आता है तो ब्रेकडाउन देने के बाद trade लेते हैं। अब एक बात बताओ यार कि इस तरीके से ये जो यहाँ पे जो प्राइस चल रहा है, अब ब्रेकआउट देने के बाद आप एंट्री कर रहे हो, इतना निकलने के बाद आप एंट्री, आप यहाँ पे एंट्री क्यों नहीं कर रहे? यही तो सिखाता है price action. आपने ब्रेकआउट से पहले आपको पहचान के दिखाएगा प्राइस को कि हाँ अभी इसको किस साइड जाना है। आप ब्रेकआउट से पहले पहचान जाओगे price action के थ्रू कि ये प्राइस अब किस साइड जाने वाला है, तो आप ब्रेकआउट से पहले आप एंट्री ले लोगे और उसमें क्या होगा, आपका जो एसएल होगा वो भी बहुत छोटा होगा। अब आप यहाँ पे ब्रेकआउट देने के बाद अगर आप एसएल लगाओगे तो आपका एसएल ये होगा, राइट। अगर आपने एंट्री यहीं कहीं ले ली ब्रेकआउट से पहले तो आपका एसएल देखो कितना छोटा होगा, और अगर यहाँ पे एंट्री ली होती तो आपका एसएल बहुत बड़ा है। तो price action का जो सीक्रेट है वो यही है, price action हमेशा प्राइस के मूवमेंट को कैच करने के लिए यूज़ किया जाता है। And now friends next point है हमारा मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस। इसकी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं क्योंकि ये पॉइंट्स जो है एक की पॉइंट्स है सभी के सभी, और इन पे जो है आपने प्रैक्टिस करनी है अपने चार्ट पे, ठीक है। अभी हम आ जाते हैं multi time frame analysis. Friends क्या होता है, किसी भी Stocks या इंडेक्स के मूवमेंट को पकड़ने के लिए हमें मल्टी टाइम फ्रेम में देखना बहुत ज़रूरी है कि price action का मूवमेंट मल्टी टाइम फ्रेम में क्या कर, यानी वो प्राइस जो है फाइव मिनट्स में क्या दिखा रहा है, उसके बाद फिफ्टीन मिनट्स में वो क्या दिखा रहा है, वन आवरली में वो क्या दिखा रहा है, और उसके बाद वन डे में वो जो है किस तरीके से मूवमेंट दिखा रहा है, एंड वीकली में उसने कैसा चार्ट पैटर्न उसने बनाया हुआ। ये सभी चीज़ें आपको बहुत ज़रूरी। अगर आपको फ्राइडे को अगर आपका वीक क्लोज हो जाता है, एक सप्ताह खत्म हो जाता है, तो आप एक वीक की आप कैंडल देखो कि इस वीक इसने कैसी कैंडल बनाई है ना। मान के चलो ये एक चार्ट है और यहाँ पे चलते चलते इसने एक, एक वीकली में जो है इस तरीके की एक कैंडल बनाई, ठीक है, जो कि इस तरीके से एक रेड कैंडल जिसका ओपन ये है एंड क्लोज ये, ठीक है। अब ये वीकली कैंडल क्या दर्शाता, वो आपको कैंडल स्टिक चार्ट पर पता चल। तो वीकली में आपको ये जरूरी है कि वीकली में क्या चार्ट पैटर्न है, क्या price action बना, उस पे अब हम आके intraday में उस तरीके से trade लेंगे। यानी होता है ना एक जैसे एक हाईवे जा रहा हो, ठीक है, ये हाईवे। अब आप बड़े हाईवे पे अगर चल रहे हो तो आपने अगर मान लो सर्विस रोड पे जाना, तो सर्विस रोड पे जाके अगर आप इसी साइड में चलोगे तभी तो आपको ये पता चलेगा कि आप इस साइड में जा रहे हो, बड़ा रोड जो है इस साइड जा रहा है हाईवे। अगर आप इस हाईवे पे ना चल के आप इस जाना आपको इस साइड है और सर्विस रोड पे आप इस, कि हमें तो जी इस साइड में जाना, इस वाले हाईवे यहाँ पे इस सर्विस रोड पे आप, तो ऐसा नहीं होगा ना। आपने बड़े टाइम फ्रेम में आपको ये पता लगाना है कि ये जो प्राइस है किस तरीके से मूवमेंट कर रहा है, कहाँ पे इसको जाना है। बड़े टाइम फ्रेम में जो ट्रेंड चल रहा है वो अप ट्रेंड है, डाउन ट्रेंड है या फिर साइडवेज। तो उसी के ऊपर हमने जो डिसीजन लेना होता है कि अब हमने intraday में किस तरीके से जो है हम एंट्री बनानी। एंड सेवन पॉइंट है दोस्तों हमारा trend line. Friends trend line किस तरीके से काम करती है, जैसे कि ये एक stock इस तरीके से चल रहा है और यहाँ पे जो एक ट्रेंड चल रहा होता है डाउन ट्रेंड, और फिर यहाँ पे हमारी एक ट्रेंड लाइन काम करती है। जब भी ये stock जो है यहाँ पे एक ब्रेकआउट दे तो एक अच्छा खासा यहाँ पे मूवमेंट देखने को हमें मिल सकता है। तो ये ट्रेंड लाइन भी बहुत ज़रूरी है, ये एक price action का ही पार्ट है दोस्त। जब भी हमें कभी किसी भी stock या इंडेक्स इस तरीके से हमने वहाँ पे जो है ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लेनी है और उस पर हम जो trade करेंगे तो उसका एक जो रिजल्ट है वो बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। सेम अगर कोई भी stock इस तरीके से अप ट्रेंड में चल रहा हो और यहाँ पे हमारी एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर देते हैं, अगर वो इस ट्रेंड लाइन को कहीं पे भी ब्रेक, तो यहाँ पे दोस्त है डाउन ट्रेंड आने की संभावना मैक्सिमम है, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन तोड़ने के बाद जो है लोग बाग यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट, और जिनको यहाँ पे सेल की पोजीशन लेनी हो वो यहाँ पे सेल की पोजीशन ले लेते हैं। तो इस तरीके से ये जो है प्राइस मूवमेंट दिखाता है। एंड नाउ फ्रेंड्स हमारा एट पॉइंट है कैंडलस्टिक प्राइस एनालिसिस। कैंडलस्टिक जब कोई भी stock प्राइस इस तरीके से चल रहा होता है और उसमें यहाँ पे कोई हैमर टाइप की अगर कैंडल आपको नज़र आ जाती है तो उस पर हमने क्या करना होता है, वो मैंने ऑलरेडी ये वीडियोस बनाई हुई हैमर के ऊपर भी, bullish engulfing, bearish engulfing, shooting star, इन पे जो है मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप उनको जाके देख सकते हैं। नाउ फ्रेंड्स फाइनली अब हम आ जाते हैं अपने डिमांड एंड सप्लाई पे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसकी एनालिसिस मैं चार्ट पे चल के आपको दिखाऊं। तो फ्रेंड्स सारा खेल डिमांड एंड सप्लाई का, stock market में कंप्लीट गेम है वो डिमांड एंड सप्लाई का है। कौन सा प्राइस, अगर कोई प्राइस इस तरीके से मूवमेंट, यहाँ पे डिमांड क्रिएट होती है और यहाँ जाने के बाद जो है यहाँ पे सप्लाई क्रिएट हो जाती है, फिर से डिमांड क्रिएट होती है एंड then फिर सप्लाई क्रिएट होती है। दोस्तों डिमांड एंड सप्लाई का गेम ही कंप्लीट price action को हिलाता है। फ्रेंड्स पूरा का पूरा stock market demand and supply के ऊपर ही चलता है। जब किसी भी stock प्राइस अगर कोई डिमांड आती है तो वो stock जो है ऊपर भागने लगता है, जब उसमें कहीं पे भी सप्लाई आती है तो वो जो है नीचे चल दे। होता क्या है, जैसे यहाँ पे कोई सौ रुपये का प्राइस है, सौ रुपये से यहाँ से जो है बायर्स उसको लेके गए डेढ़ सौ पे, तो यहाँ पे जो है सप्लाई स्टार्ट हो, मतलब यहाँ पे तो जो है डिमांड ज़्यादा थी उस चीज़ की कि लोग बाग खरीदार ज़्यादा थे, बायर ज़्यादा थे, तो जो है बायर्स अगर यहाँ पे सौ रुपये पे खरीद रहे तो उनको वो प्राइस जो है एक सौ दस पे मिला, पंद्रह पे महंगा होता होता ये डेढ़ सौ पे हो गया, ठीक है। जब ये डेढ़ सौ पे प्राइस पे चला गया तो यहाँ पे जो है सेलर्स बहुत ज़्यादा हो गए, मतलब सेलर्स यहाँ पे सेलर्स यहाँ पे डेढ़ सौ रुपये में ज़्यादा अवेलेबल हो गए कि इस प्राइस पे हम जो है बेचना चाहते हैं। यहाँ पे मान के चलो एक लाख बंदे बायर्स थे तो यहाँ पे जो है एक लाख पचास हज़ार सेलर्स अवेलेबल हो जाएंगे कि हम जो है यहाँ पे बेचना चाहते हैं। जैसे ही वो यहाँ पे सप्लाई क्रिएट करेंगे तो यहाँ पे डिमांड सेम होते हुए भी सप्लाई अगर बढ़ेगी तो यहाँ पे प्राइस का गिरना तो स्वाभाविक है। ये होता है हमारा डिमांड एंड सप्लाई। अब क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे फिर से बायर एक्टिव हो जाते हैं, इसको फिर से लेके जाते हैं, बट यहाँ पे जैसे ही पुराने प्राइस पे ये पहुंच जाता है 150, तो फिर से यहाँ पे जो सेलर्स एक्टिवेट हो जाते हैं, जिनको ये लग रहा था कि ये सस्ता हो गया है, अब एक बार दोबारा से 150 पे आएगा तो हम इसको जो है बेच देंगे, तो वहाँ पे फिर से जो है सेलर एक्टिवेट हो जाते हैं, सप्लाई बढ़ जाती है, फिर से यहाँ पे बायर बढ़ जाते हैं और फिर बायर लेके जाते हैं ऊपर, और फिर यहाँ पे जो सेलर बचे होते हैं 140 के आसपास ही बेचने को रेडी हो जाते हैं। 140 पे जैसे ये बेचते हैं तो प्राइस में एक सेलिंग प्रेशर आता है और वापस जब 140 से ये घूम जाता है फिर ऊपर जाता है बायर्स लेके, बायर्स जो है यहाँ पे फुली स्ट्रॉन्ग नहीं होते हैं, फिर यहाँ तक लेके जाते हैं, फिर से ये जो प्राइस और गिर जाता है। तो अब यहाँ पे क्या होता है, 25 से ही stock वापस गिर जाता है और ये जो प्रीवियस स्पॉट है इसका वो इसको ब्रेक कर देता है। यहाँ पे जो है ये बायर्स इसको नहीं रोक पाते हैं एंड then supply है वो बढ़ जाती है। उस तरीके से जो है इसमें प्राइस में एक बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिलती है। और फिर क्या होता है, उस प्राइस को जब नीचे के लेवल पे, जब यहाँ पे 80 के आसपास जब ये प्राइस मिलेगा तो फिर दोबारा से यहाँ पे एक्युमुलेशन स्टार्ट होगी और एक्युमुलेशन स्टार्ट होके फिर इसको थोड़ा ऊपर लेके जाया जाएगा हंड्रेड के आसपास, और हंड्रेड हंड्रेड के आसपास ले जाने के बाद फिर से जो सेलर है यहाँ पे फिर से एक्टिवेट हो जाएंगे और इसको फिर से लेके जाएंगे। तो इस मोमेंट को बोलते हैं रिट्रेसमेंट, और ये फिर से जो है कंटिन्यू एक डाउन ट्रेंड में stock चल चुका है। तो ये होता है दोस्तों डिमांड एंड सप्लाई का गेम। अब ये डिमांड एंड सप्लाई आपको एक मैं चार्ट में दिखाऊंगा जिसमें आपको क्लियर कट आपको समझ में आ जाए कि कहाँ पे हमें एंट्री लेनी होती है और कहाँ पे हमें एग्जिट होना होता है, ठीक है ना। दोस्तों मैंने Banknifty का चार्ट खोला हुआ है पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में। अब मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, आपने कमेंट्स करना है इसका आंसर। मैं ये जानना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो ये प्राइस में मूवमेंट आई थी, इतनी अच्छा सेल ऑफ देखने को मिला था intraday में, तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि यहाँ पे आपको price action की कौन सी झलक आपको दिखाई दे रही है कि जिसकी वजह से ये प्राइस इतना करेक्ट हो गया। चलो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने कमेंट कर ही दिया होगा। दोस्तों आप लोगों के कमेंट से मुझे ये पता चलेगा कि मेरे व्यूवर्स को कितनी नॉलेज है अभी तक। तो फ्रेंड्स I hope आपने कमेंट कर दिया होगा। फाइनली अभी हम देख लेते हैं कि price action किस तरीके से यहाँ पे वर्क कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये तीन तारीख है और तीन तारीख में ये नौ बजे की कैंडल है, नौ पंद्रह की। नौ पंद्रह पे जब ये फर्स्ट कैंडल बनती है उसके बाद ये हाई लगा, ठीक है, उसके बाद ये जो है करेक्ट हो जाता है। एंड उसके बाद ऐसा क्या है कि इसमें जो है प्राइस को ऊपर उठने ही नहीं दिया। दोस्तों होता क्या है, बायर्स यहाँ से जो है प्राइस को ऊपर लेके जाते, फिर यहाँ पे जो सेलर्स वापस से नीचे लेके आते, फिर बायर्स अपनी पूरी पावर दिखाते हैं बट अपने हाई को क्रॉस नहीं कर पाते और सेलर्स का जो है प्रेशर ज़्यादा हो जाता है। यहाँ पे जो है बायर्स और सेलर्स की जो है फाइट होती है एंड then उसके बाद जो है प्राइस को यहाँ पे जो है price action बना के प्राइस को गिरा दिया जाता है। तो यहाँ पे जो price action बन रहा है वो आपने देख ही लिया होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है बायर्स प्राइस को ऊपर ले जाने की कोशिश करते हैं बट सेलर्स फिर से नीचे लेके आते हैं, फिर बायर फिर से कोशिश करते हैं बट सेलर्स जो है यहाँ पे हैवी हो जाते हैं और फिर से नीचे लेके आते हैं। तो देखो यहाँ पे हमारी एंट्री बन जाती है। जब बायर्स जो है ऊपर लेके नहीं जा पा रहे हैं तो यहाँ पे जो है सेलर्स का दबदबा ज़्यादा और हमारा जो एसएल होगा वो लास्ट स्विंग हाई का होगा। और उसके बाद जो है हमने यहाँ पे patience रखना। उसके बाद देखिए दोस्त क्या मूवमेंट देखने को मिला है। इस तरीके से हमने जो है price action को पकड़ना होता है। आज जो है स्टार्टिंग के मोमेंट में दोस्तों 10 बजे तक ये प्राइस फाइनल कर देता है कि उसे ऊपर जाना है, नीचे जाना है या उसको साइडवेज रहना है। 10 बजे, 10 से लेके साढ़े दस बजे तक आपको price action में ये दिख जाएगा कि आज बायर्स के कंट्रोल में है प्राइस या सेलर्स के कंट्रोल में। और देख लेते हैं दूसरी जगह, यहाँ पे देखिए फोर्थ अगस्त, यहाँ पे जो प्राइस है यहाँ पे ओपन होता है, नीचे आता है, फिर से बायर्स को लेके जाता है, बट यहाँ पे जो है सेलर्स फिर से हैवी हो जाते हैं और सेलर्स इसको जो है लास्ट स्विंग लो तक लेके आते हैं। फिर यहाँ पे जो है बायर्स फिर से एक्युमुलेशन करने लगते हैं और इस प्राइस को जो है यहाँ पे एक हाई लगाते हैं, फिर से सेलर कोशिश करते हैं नीचे लाने की बट फिर से बायर इसको ऊपर लेके जाते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जितने भी सेलर्स थे वो सभी यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस लेके निकल गए होंगे और उसके बाद क्या होता है दोस्तों, एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिलता है। तो इसी को हम price action बोलते हैं। ये हायर हाई बनाता हुआ जो चल रहा है इसको ही हम price action बोलते हैं। अब यहाँ पे क्या होगा, कुछ लोगों ने एंट्री यहाँ पे बनाई होगी इसके ब्रेकआउट के बाद, ठीक है, कुछ लोगों ने एंट्री जो है यहाँ पे बना ली होगी इसी जगह पे, क्योंकि उस, उनको जो है यहाँ पे price action दिख रहा है। तो price action वालों को पहले ही पता चल जाता है कि इस प्राइस में जो है ये बायर्स के कंट्रोल में है या सेलर्स के कंट्रोल में है। अगर आपको ये पता चल जाए सुबह सुबह दस बजे कि आज मार्केट बायर्स के कंट्रोल्स में है या सेलर्स के कंट्रोल में है, तो आप ये बताओ मेरे को, क्या आप एंट्री नहीं ले सकते? आप डेफिनेटली आप एंट्री लेंगे और बहुत अच्छी एंट्री लगेगी, उसमें आपको डर भी नहीं लगेगा, आप बिल्कुल फियरलेस होके उसमें trade करें क्योंकि आपको अपनी एनालिसिस पे भरोसा होगा। फ्रेंड्स, जो ये मैंने अभी आपको डिमांड एंड सप्लाई वाला गेम आपको समझाया है, इस पे आपने प्रैक्टिस करनी, बिना प्रैक्टिस आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। अब इसको यहाँ पे देख लीजिए, बायर्स इसको यहाँ तक लेके गए, यहाँ पे जो है प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है थोड़ी मोड़ी, लेकिन जिनको यहाँ पे थोड़ा और सस्ता मिल जा मिलता है तो बायर्स फिर से यहाँ पे कोशिश करते हैं इसको और ऊपर लेके जाने की, बट सेलर्स फिर से एक्टिवेट हो जाते हैं, फिर बायर कोशिश करते हैं बट उस हाई को क्रॉस नहीं कर पाते, एंड then धड़ाम, तो यहाँ पे हमारी एंट्री बन जाती है दोस्तों, और ये हमारा रहेगा एसएल, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे जो हमारी एंट्री बनी है और यहाँ पे हमारा एसएल है, अब ये वाली जो ग्रीन कैंडल बनी है ना, इसमें मैं गारंटी देता हूँ 95% लोगों की फट गई होगी जिसने भी यहाँ पे trade ले रखा होगा, ठीक है। ये कैंडल जैसी बनी उसकी फटके हाथ में आ गई होगी, क्योंकि अरे जब ये एक बात बताओ, आपने एसएल यहाँ का ले रखा है ऑलरेडी, तो आपको डरने की ज़रूरत क्या है? जब ये कैंडल यहाँ जाके इसको टच करती है तब हमने जो है अपना लॉस बुक करना है, नहीं तो करना ही नहीं है, ठीक है। इस तरीके से मूवमेंट दिखा के ये मार्केट जो है डराने का काम करती है, तभी हम रिटेलर लोग कभी प्रॉफिट नहीं बना पाते। और उसके बाद देखिए आप क्या मूवमेंट आई है। तो इस तरीके से आप जो है ना price action को पढ़ के, इस पे प्रैक्टिस करके, इसको, इसके चार्ट को समझ के, डीपली एनालिसिस करके आप एक सक्सेसफुल ट्रेडर बन सकते हैं दोस्तों। सो दोस्तों आई होप आपको ये price action की एनालिसिस आपको समझ आई होगी। अगर समझ आई है तो स्मैश करें लाइक बटन और इसको बैक टेस्ट करें, प्रो तरीके से सीखें। I hope you will get the benefits of this video and share this video to all your friends. Thank you so much. Thanks for watching.